इस शूर म्रमी और इला oh अधिसिस फिर्स जे ओधियृ ग्लास है और हमारे पह इसमें दो टॉपिकस था मिठा एंडियाओ टाइप एक नहीं गया एह ति अ कह 78 श्च वाइंग इक थे औल्च تمड़ đ SPEAK कि आपके पास कोई स्टेट्मेंट लिखी और कोई नंबर हुई ना आप मानोगे नहीं उसको कि यह मैंस ऐसा है या नहीं है वह जब आप मैंस बढ़ने आयों आपका नंबर से वास्ता लाज भी पड़ेगा अब नंबर्स को ना कि ओवरॉल दो तरह से डिवाइड दिया है नंबर की दो बेसिक टाइप्स के बारे में पहले मैं आपको एक हिंट देखूं कि नंबर्स रहना वह एक होते हैं रेल लंबर्स और दूसरे होते हैं और कॉम्प्लेक्स नंबर्स कभी आपने आप कैल्कूलेटर से डिफ्रेंट टैप के नंबर्स सौल्फ करते रहे हों ठीक है तूफाइड से मटिप्लाई करना है कर लोगे अंडरूट ट्वेंटी निकालना है निकाल लोगे पर क्या कभी आपने अंडरूट में माइनस 20 सौल्फ करके देगा है क्यों इसका रीजन यह कि यह वह नंबर्स है जो आम मैंसे सौल भी नहीं होते हैं इसलिए इनको कॉम्लेक्स नंबर्स कहा जाते हैं जो हमारे बेसिक रूल्स मैंसे वह इंप्लेमेंट नहीं होते हैं जब कभी रूट के अंदर नेगेटिव वैली होगी तो वो हमारी नॉर्मल नंबर्स की क्रेटिकरी से बहारने कर जाएगा हम उन्हें सौल नॉर्मल मैफेड से नहीं कर सकते हैं अच्छे तो रियल नंबर्स अब कौन से होते हैं सारे नंबर्स नंबर्स कर रहें वह लेवल्स के स्लेवर्स में हमारे पास हम रियल नंबर्स से ही डिल करेगें इन में आप लोग ने डिफ्रेंट टाइप अफ नंबर्स पड़े होंगे जैसा कि अगर मैं बात करूं सबसे पहले नंबर टाइश में आपने एक नाम का भी पड़ा होगा जो इसको नैच्रल नंबर्स कहा जाता है तो किसी को आइडिया है नेच्रल नंबर्स के लिए ना एक आम लब्स यूज़ किया जाता है काउंटिंग नंबर्स अब आप मुझे इतना बताईए कि वैन यू स्टार्ट काउंटिंग कि अगर आपको का जाएगा कि इस क्लास में डेक्स काउंट करके बताओ आप कहा से स्टार्ट करेंगे आप लोगे वन टू थरी कभी ऐसा तो नहीं होगा आप सीरो से शुरू करूंग इस सरी के से यहाद रहेगा और इसके बाद तू यहाद रहे है को यह और वैल्यू नहीं आती है तो नेच्र नंबर समझ में आ गया दियार कांटिंग नंबर दे इस स्टार्ट रॉम वन एंड देंगे जहां तक कांटिंग जालेगी वहां कि इसके बाद इसके अंदर हमारे पास होते हैं पोल नंबर कि यह नेच्रल नंबर के बाद वोल नंबर का दिकर होता है आपके मताबिक क्या है विद्धा वोल नंबर कि इस वोल नंबर और इंटीजर्स में फर्क है वैसे कुछ ज़्यादा फर्क नहीं है लेकिन कुछ तो डिफ्रेंस होगा हां असल मैं बले जब हम अमगोर ज्च बढ़ते तो अधिन का मतलब तरक है कि Is0 लैस नाचरल नम्बर बोल नंबर दार जीरो प्लस नेच्रल नेच्रल नंबस में जीरो को भी शामिल कर दिया जाए तो वो क्या बन जाते हैं इस ट्रीक से बिता है ठीक है इसके लावा आप लोगोंने नाम सुना होगा आप क्लासिफिकेशन में आपने पूल नंबर्स के बाद इवन और पड़े होंगे इवन पता है क्या होते हैं इवन नंबर्स कौन से होते हैं तो आप इसको कैसे डिफाइन करते हो इसे अधिकला या डिपिजिबल भाइट एना मल्टिबल्ट रूप या इस इदिपल अधू ठीक है और और 1357 मतलब यह करने के बाद नुम्बर बज गए ना क्या यहां पिर आप इसे ऐसे कह सकते हैं डिफिजिबल भाइटू ठीक तो इनको डिस्क्राइब भी करने के लिए कभी कवाद भूस लेते हैं जैसे वर्ट शीट दी जाएगी तो आपको थोड़ी बहुत कि तो स्टेट्मेंट इतनी आनी चाहिए इसके लिए का मैं पूदित के लिए टेवन के लिए देपिनिशन फिर्टी कर अपने अपने लावा कि देविल के नहीं आते हैं तो वन तो मनमें तो सारी नंबर आ दैना यह भी डिसको पीटा में इसको पिटा डिसक्राइब किया जाता है विदा के दैए वैट ह़ोंड वाग कर दो फैक्टर जिसके सिरिफ दो फैक्टर वो बैर अग दे नंबर इसल्थ तुव ञाद जरों ऑवन एंड ल्य नंबर तो इनता है तो जो आइए अगल सबस्क्राइब केशने वह पास कितनी थाइप के नमबर सबस्क्राइब एगल सबस्क्राइब कि अगला यह मैं उन्छा प्राइम नंबर में होगा क्यों कि या लगन के दो वैंट है आप दो निया वन को सिंगल वन ही उसका फैक्टर होगा ना टो वन प्राइम नंबर नहीं है राइम नौबर इस्टार्ट्स राउंट यह बहुत बेसिक मिस्टेक है जो अक्सर जो जाती है मैं देखी वीच को ट्राइब लिंग रूब नमब इस रच रॉब आ है सो कि लेगा मि या थेखर और वल्व या बागा थेखर देखर था ये बताओ के लेक्स हमारे पास प्राइम का ऑपोजिट भी कह सकते हैं लेकिन अगर मैं ऑपोजिट बोलूगा तो आप बोलोगे कि सर्फ जो नंबर हमारे पास प्राइम में नहीं आए हम क्या उनको एड़ करें कंपोजिट में तो इसलिए में यह बात घलत हो जाएगी कि मैं इसे ऑपोजिट नहीं कह सकता मैं यह कहूंगा के डैट है जिसमें दो से ज्यादा बनते हों उनको हम क्या कहते हैं कंपोजिट नंबर्स कहते हैं यह वास अब को समझ आई है ठीक है तो कंपोजिट कौन से होगे एक्जैंपल दो जरा आप बिटाइए ग्रेडेट वाले वाले बताईए तो कंपोजिट आप पहला होगा हमारे पास कौन सा होगा में पर दो टेक्ट है कियो नहीं आएगा इसमें इसमें दो से ज्यादा वैक्टर जाए मनाजास से फेली होता है ना कर दो हो ठीक है यह स्टार्ट परकी कितने आप रहें कि त्री कहुं से पिटें शाबाश फोर के तीन वैक्टर शक्र vraiment six shabash eight 9 बहुत है सबसे पहले तो इंधियर्ट क्या होते हैं आई इंधियर्स का स्वेख बार बार आएगा हम यह आवाई कि वह पी नमबर एक ऐसा फोल नंबर जिसके साथ साइन हो ठीक है वह इंटीजर्स एक यह इस नहीं पास डेसे मेल नंबर कभी भी नहीं हो तैसे मेल नंबर कौन से होते हैं जिसमें डेसिमल पॉइंट नजर आ रहोते हैं तो फैसे 2.5 0.004 इस सारी क्या एक डेसिमल्स की है ना इंटीजर्स को एक तरीके से ना आप जब नंबर को डिवाइड करते हो तो आप इंटीजर्स डेसिमल्स और इसी तरह फ्रेक्शन अब इनको दोड़ा ना इन तीन में डिवीजन होता है जब आप कुस्टेंश कर रहे होता है उसके अंदर हमेशा नहीं लफज आते हैं आपको बोलेंगे के फाइंड आवल पॉसिबल वैंडियो या पॉसिबल इंटीजर्स को यह आपको एक्वेशन थी उसमें वह कौट् क्वेशन क्या होती है नहीं बता तब कोई बात नी थोड़ा असान एक्जेंपल है ने कोई भी सिंपल लीनियर इक्वेशन है जिसके अंदर लेट सब्सक्राइब है कि टू एक्स इक्वेस्टो फोर है आप से बोलें एक्स की वैल्यों बताओ वागर वन टीजर होनी जाहि है तो आएगी कैसे आएगी माइनस टू करेंगे ना दूला डिवाइड करेंगे अच्छा चला कोई बात नहीं है हमारे आगे कॉल्ब आना है तो फिरा मुशी वक्रिसकोष ज्यादा डैप में जाके डिसकस करेंगे फिलहार मैं आप तो यह बात कर रहा था बिटा में देशिंट में प्रेक्शिंट किया परकें क्या फ़िए क्विक्यों बिहुड वहल नम्पर है विट इस विट आऱ सइन पोल्यकर टू इस अंट एंट स्ट उसको उस्को पार टेगा है खो प्लस का फाई प्लिप्लिक कि अवे टो ऑंडिजरे अच्छ आप लुट इस ए का फाइब है उसके साथ माइनस लगाना जरूरी है ठीक है तो अगर माइनस ट्वेंटी एक से निटीजर लेकिन अगर डेसिमल वैलियों की बात पर है तो डेसिमल में भी नहीं पॉजिटिव पॉजिटिव साइंस को टेंस यह नहीं होगा कि अगर माइनस का 0.5 लेकर तो मैं हम इंटीजर डेसिमल और फ्रेक्शन कहलते हैं कि यह तीन हो आपस में समचे एक डिफ्रेंटियेट कर रहे होते हैं तो यह कैडिगरी में आते नहीं को माइनस 0.5 इस डेसिमल कंटेनिंग नेगेटिव साइंग डेसिमल क्यों है आपको इसमें डेसिमल पॉइंट नजरा आ अंट को त्रॉड पॉड और शावर समझा रहे हैं यह जिसमें हमारे पास है अब ट्रेक्शन के बारे में मैं आज इतना ज़्यादा डिसक्स नहीं करूंगा तो इसके आपको यह बतार हो कि हमारे पास यह नंबर रिस्ट करते हैं इसकी अलग से हमारे पास जो है वह एक लास होगी जिसके अंदर अब इतके बारे में बात करें कि अभी बेसिक दो डिवीजन हमारे बागी है और वो क्या है जिस तरह मैंने आप से कहा कि जितने भी नंबर ने हम उन्हें दो में तक्सीम करते हैं एक वी डिवाइड दाम रेयल एंड कॉंप्लेक्स कॉंप्लेक्स और अंसर्व सॉल्वेबल बाइ और नॉर्मल कैलकुलेशन और नॉर्मल कैलकुलेशन तो वह हमारे फिलाल कोर्स का पार्ट नहीं है ठीक है बट रियल नंबर्स जो होते हैं यह आर फर्दर डिवाइड इंटो तो कैटेगरीस नंबर वन रैशनल और नमबर डू एर रैशनल इनकी डैफिनेशन जो लिखी गई है ना जो आप अक्सर किताबों में पड़ोगे रैशनल की के मैं आपको डैफिनेशन बताता हूं आपको वो डैफिनेशन यह बेटे के दैट कैन भी रिटन इन दा फार्म और पी अपान क्यों और पी और क्यों क्या होंगे वेर पी d and q are integers and q is not equals to 0 kya मतलब हुआ है पी अपॉन क्यों क्या है वही अपॉन आ रहे है चया कहलाते ही यह यह पी आपक्यों क्यों हुआ हूँआ है पी आपॉन क्यों मतलब द्रैक्शन rational numbers हों जिने fraction बनाया जा सके इस नोट नैसे सरी किसम को fraction की शकल में नजर आ रहे जिए यान मेर रखे यह नो जो यानी अवरी नबर किसा राइब ड़ा राइब रेंग कर देचिए फार्म के रिद फार्म पार पार रेंग कहई प्रेटा इसे लिखा तो जा सकता है तू इस तू अबन मैं अब आम मैं लिख दू पर फर्क पड़ेगा पर यह फ्रेक्शन तो बन गई न पियों क्यों कि वह में आ गया तो यहां पे लफ्स लिखावाई यह लिखावाई दैट कैन बी रिटन यह नहीं लिखावागे दैट इस रिटन हो हर वो नंबर इसको फ्रेक्शन की ओम में लिखा जा सके इस रैशनल कि के हर वो नंबर दी तो आप टू को तू इस रैशनल वाई यह रैशनल है क्यों क्योंकि इसे प्रेक्शन टू और बनाया जा सकता है तो 0.5 इस दिस रैशनल यह समसाब यह 0.5 राशनल है नहीं है क्यों वाट इस 0.5 इंद फर्म अ फ्रेक्शन वान अबान टू जी विए ते समझा रही है यह बाद लास्ट में तो क्यों है बज़ा समझ आ रही है क्यों है क्योंकि यह बराबर है वन अब इसको कंवर्ट कैसे करना है अगें मैं आप से कह रहा हूं कि थोड़ा सा टॉपिक हम नेक्स क्लासे में डिसक्स करेंगे तो मैं अभी इस पर नहीं जा रहा हूं मुझे सब्सक्राइब आप लोगों के पर इतना ज़्यादा टाइम नहीं मुझे इस से जल्दी वाइंड़ करके कुछ कुछ प्रिशन जो आज का टार्गेट है इस सेकंड टॉपिक डायरेक्ट इन पर उसकी तरवान है फिलाल यह बात याद रखो के जिस भी नंबर को अगर क्याक्याइटर अभी है कितने क्याक्याइटर निकालो और किसी भी नंबर के अब आप में 0 रखके देख लो अब अब इनको भी दिखाऊ दरखावर और वह बीन अबर लो और इसके अब आप में 0 रखो अब इसका जो आंसर है ना वो इन फाइनाइटली लॉंग हो जाता है हमारे कैल्कुलेटर से कैल्कुलेट निकर्वा आप बोलेंगे मैं तरह तो इससे पहले भी आया था अब इस वक्त आप उसे नंबर नी बोले आप इसे बोले तो इसे वहां रूट में माइनस साइन रखा था वह और वह कॉंपलेक्स नंबर की कंडिशन यहां पर अब आप अब जब जिरो लगाते ना पेटा यह ऐसे हैं कि मैं तुम्हें बाई लट सबोज मैं तुम्हें तक्सीम और मैं तुम्हें कहाओं तो सब्सक्राइब कर रहा हूं क्यों मेरे पास पड़ाय मैं उप्यावाइब करें बड़े जाव आ estamos पहले काम यह के ना वो दस रुपए का नोट ना पहले 0.5 लोगों में तक्सीम करके बताओ तैन से डिवाइड करो यही चीज है जब भी आप जीरो से बन के दर्म्यान कोई भी वैडियो डिवीजन में रख होगे तो मारा आंसर और बड़ा हो जाएगा करके देख लो तुम टैन को डिवाइड करो दो जीरो पॉइंट जीरो फाइड से लोगों को अ दो सो हो गया देखा आपने मिटें हां और इसी तना और और बोजी लोगे करीब लेते जाओ पेडिवाइड फाइड से लोगा इन फिरो फाइड फाइड मैं जीरो के जितना करीब जाओं पर मेरी वैल्यों बड़ी होट अगर मैं 10 को दिवाइड करूं 0.000 एक और जीरो के फाइट से साथ और वैल्यों बढ़ी हो जाएगी करके दिखाऊ कितना 20,000 या 2,00,000 ठीक है तो बात समझ जा रही है कि जिटना करीब जारों वैल्यों बढ़ती जा रही है तो जीरो पर वाहिए वैल्यों इन्वाइनाइट लॉग हो जाती है इसका आंसर नहीं कर सकता हम भी इसी लिए हम रैशनल नंबर तक वहीं तक कंसिडर करेंगे जिसको हम सॉल्व कर सके यानि इसके डिवीजन में जो क्यूं लिखावा है वो क्यूं की वैल्यों एक ऐसा इंटीजर होना चाहिए जो जीरो नहीं है है यहाओ एर तो थी तो दिस इस वाल अवाओ फ्रैशनल अब कर अब और एक्ट करने के लिए लगता है तो प्रिसमेंता कुछ चीजसे आधिया रैश्नल अम्र में जैसे रैश्नल अम्बर में हमारे पास डैसिमल वैलियो हैं मगर कुछ डैसिमल वैल्योज इसे हैं जिनको फ्रैक्शन में चीजि़ नहीं पिया जासे अब वो ती ईसमें involved होती है विटेंh वो से ओनकी आप यों अब dance ही सिरी करी देखिया क्यों है कि वैसिय मेल नंबर या तो तर्मीनेटिंग ओन तर्मीनाटिंग गरवक्ट कि उसके बाद मतलब के बार कई na's जाके बाइब लागे फोर इसके एक्जम पेल जिरो एंट वाइब गूंट फाइब या वन पॉंट री या वन पॉंट सिक्ट फूंट फॉइव वाइब यह देसिबल वैल्यों जो तीन चार वाज वैल्यों यह कि यह सब्सक्राइब अब उसके पाद वैल्यों रही है डिवाइड कम्प्रीटली हो रहा है उसको हम क्या कहते है टर्मिनेटि आपको बेसिक डिवीजन आता है मैं अगर आप आपको ना क्या करना है कि आपको इस सरी के जी है यह कौन सी पोजिशन होती है यह डिवीड होता है और यह क्या होगा तो आप बताईयों जल्दी से तो यह हमारे पास कौन सी एग्जेंबल है जो टर्मिनेटिंग है जिसका अंसर पेट इसी तरह टर्मिनेटिंग के बाद एक इग्जेंबल वह होती है जो टर्मिनेटिंग नहीं होते हैं ठीक है और नंबर्स दैट आर नं टर्मिनेटिंग अब यह जो नॉन टर्मिनेटिंग होते हैं ना इसका मतला पूरूप नहीं रहें इसका ना कि जिन पर आपके पास इस टॉप नहीं आ रहा होता जी रो पॉइंट तरी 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 चले जा रहें आड़ ऐसे डिजान नॉन टर्मिनेटिंग कैलकुलेटर में भी जो ए ना वह यह बस आगे बड़े जा रहे होते हैं इस पट्ड़न को quarterly तो कि अन टिर्वड़ होते जक्तिकिंग ऑग महीतले सुथ कि इन में फर्दर दो टाइप्स होगी है कि नॉन टर्मिनेटिंग अगर हो उसके साथ उसमें दो चीज़ें होती है एक कि आइधर कि यह रिकरिंग है यहां पर इस नॉन रिकरिंग है नियुक्त से निकला है जिसमें को एक लफ्स रिपीट होना शुरू हो वो रिकरिंग के रहा है जैसे अगर मैं वन को डिवाइट कराऊं ठीज से है आपके पास है सॉल्फ कर लें ज़्टी से यह वैसे मैंवली गाइट करेंगे आप सर आएगा 0.3333 चलता रहेगा इस आर्वाट रिकरिंग जिसमें एक ही नंबर अकर करता रहे है इस इन एक्जाम्पल आप रिकरिंग और जिसमें एक नंबर दुबारा से ना आए ऐसी बहुत सी ग्जाम्पल्स हो सकती है जैसे 22 को 7 से डिवाइट करते है तो आपका एक कॉमन नंबर है अपने सुना होगा अगर इनको डिवाइट करें क्या आएगा 3.14 तू आ रहा है बना रहा है जल्दी तीन जार नंबर बताओ इसके आगे इस 22 डिवाइट में सैब्सक्राइट क्या लिए 571 और एंड सुन तो ऐसे नंबर जिसमें कोई आपको कोई वैल्यों रिपीट होती नदर नहीं आए ठीक है वह रही नॉन रिकरिंग होगा ठीक है अब यह वदाईए जितना पढ़ा इसमें अब यह रिसेंट जो आपको चार्ट नजर आ रहा है क्या समझा रहा हूं आपको दर रगए पच्छा रीकॉल करवा देजा कि यह क्या बता रहा हूं है डैसिमल नंबर क्यों पता है मैंने आपको तरह कर पता है मैंने बदाया ना कि रैशनल नंबर कोई ऐसा नंबर हो सकता है जो जिसकी फ्रैक्शन बनाई जा सकता है कि अनबर देट कैन चेंज बैक इंटू देट कैन बेरिटन इंटू कि प्रैक्शन इस पॉल्ड रैशनल नंबर और अब डैसिमल नंबर में किसको रैशनल में रखना है किसको नहीं रखना वह डिफाइन करते हैं यह तीन जो टर्म्स हमने पढ़ी ना आब टर्मिनेटिंग कि हमने पढ़ी की ट्रेकरिंग और नोनिक रिखरी मिस स्थिविजन करते चैंठी में को और अगर मैं आपको पहले वात बता चुका हूं कि राशनल रैशनल का जब घगावन करते हैं तो जो इर रैशनल में आएंगे वो रैशनल के इलावा होंगे सारे लिए इर रैशनल को डिफाइन करने के लिए दो टर्म्स अगर यूज की जाएं कि कोई भी ऐसा डैसिमल जो नॉन टर्मिनेटिंग के साथ साथ नॉन रिकरिंग भी हो वो हमारे पास इसमें आएगा इस और वो चाहिए किसी फ्रेक्शन के दुरू है जाए स्क्वाइरू रूट के दुरू है जैसे इस्वाइरू आफ तू निकाला जाए इस्वाइरू टू निकाला जाए अब बताओ इस नंबर में जब तुम इसको देख रहे हो क्या इसमें नॉन टर्मिनेटिंग है यह नंबर नॉन टर्मिनेटिंग है कैसे पता लगए को आइट के पाद यृजड न टुपे रहे ह। है न pig न तर्मिनेटिंग वाली कंडीशन इसको को सु作品 उरही है और दुसी चीज़ी आओ पिलफील हो रही है और दूसी चीज पे क्या बुद वियू औस नॉन नॉन रिकर्रिंग कैसे कोई नमबर रिपीट नहीं हो रहा है को एंट के पाद 4142 ऐसे रेंडम नॉमबर चलना है तो अनमबर देट इस नॉन टर्मिनेटिंग एंड नॉन रिकर्रिंग इस के रैशनल क्लेयर जैसे के पाई पाई की वैलियो जो हमारे पास बताई जाती है ने 22 वाई 7 आपको बलोगे सब पाई की वैलियो 22 वाई 7 लिखते हैं हम लोग तो वह तो फ्रेक्शन है तो फिर इस इसाब से तो यह क्या नाम है पिर रैशनल नहीं होना चाहिए क्योंकि है यह फ्रेक्शनल तो होता है यह जिसे आप के एक्ष्छन बना सको कि दो ढलेडी अच्टिमेती वैलियो अब चैक करना चाहूं ना आप क्याल्कुलेटर में दबा करना पाई का शिमल आ रहा हो है आप उसको डारेटनी दबाव और उसके पाद इस इक्लस्त्रों दबाओ आपके पास पाय की जो एक्ट्ट वैल्यू आएगी न वो थी पॉइंट फॉर वन तू नहीं आएगा फॉर वन संधिक कुछ और आएगा थी पॉइंट वन फॉर वन फाइव एन न जबके तो टूइंट टूइट वाइट तो क्या आता है तुरी पॉयंट वन फॉर तुवर इसका मतलब इस अन एस्टीमेट गई वैल्यू इड अट टेक्ट वापस चेंज बैक करना इसको इन अप्रक्षयन है ठीक है सो अब मैं फर्दर आपको नहीं बढ़ाओंगा अब फिलाल अब आप मुझे यह बताओ कि के रैशनल की डेफिनेशन के मुताबिक क्या प्राइम नंबर रैशनल है जी प्राइम नंबर रैशनल है क्यों क्यों भाई आपिंप वाय फ्राइम प्राइम नंबर है क्या और नंबर रैशनल है क्या इवन एवन ओड्रीजनल है कि सारे इंधियर रैशनल है यह इन्प्लीट नंबर सिस्ट्रम की तो वह कैसी होगी अब मैं तरह आपको वह दिखाने लगा और यह सारे नंबर टाइम आपको समझ आ अगर मैं कंप्लीट नंबर सको डिवाइड करूं मैं इसमें पढ़ते हैं तो पहले वह डिवाइड होते हैं दो में रेल कॉंप्लेक्स ठीक है फिर वह डिवाइड होते हैं मजीद दो में अ रैशनल इंट्राइशनल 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 से फर्दर डिवाइड वह वह एं कि भाई अगर आपके पास यह समझ लीजिए कि इंटीजर्द हैं जा डैसिमल है डैसिमल और ट्रेक्शन को एक ही काटिकरी में रख लो कि यह स्पैसिफिक डैसिमल और ट्रेक्शन होते हैं जो नान डर्मिन इंट्राइड नहीं करते हैं अब यह जो इंटीजर्द हैं इसका फर्दर डिवीजन इसमें ओल नंबर जा दिएंगें इसमें इवन और प्राइम और कमपोजिट के सब इसी के अंतर आजएंगें इवन और हो गया प्राइम ओगया कंपोजट हो गया ठीक है वोल नंबर को फॉर्दर डिवाइट किया जाता है एक वोल नंबर जीरो है और एक नेचिन लंबर से जीरो अलग है ना इसलिए होल नंबर की कैटेगरी में उसको अलग रहती है ठीक है तो दिस इस आल अब आउट नंबर टाइम्स ठीक है क्लेयर हुआ जैसे इंटीजर के ताथ और आप प्राइम कंपोजेट भी निकाल के लिख सकते हैं और डेसिमल और फ्रेक्शन कौन से रैशनल है इसको फर्दर एक तो टर्मिनेटिंग हो गए तो टर्मिनेटिंग अलग है क्योंकि वह तो रुख जाएंगे तूसरे जो रिकरिंग भी है यहीं नॉन टर्मिनेटिंग के साथ वह रिकरिंग है तो इस इस वाल अवाव नंबर्स यह हैं हमारे पास मैंस में जितने भी डिट्रेंट टाइप्स ऑफ नंबर्स हमें